हालो फ्रेंट्स एंडी रॉल स्ट्वेंट्स आप एलनेमी डिग्री पार्ट वन फ्रेंट्स मैं आपका सर मिस्टर डीकमार सबसे पहले स्वागत करता हूँ आप सभी का SSP एजूकेशन सेंटर की इस ओफिसियल यूट्व चैनल पर इस वीडियों मैं डिग्री पार्ट वन के वैसे स्ट्वेंट्स इनका ओनर्स पेपर साइकलोजी है तो उन सब ही के लिए इस वीडियो में साइकलोजी ओनर्स पेपर वन से ऐसे महत्वपुर्ण सब्जेक्टिव प्रसन बताने जा रहा हूँ जिसके आपके इग्जैम में 100% पूछने की गारंटी है जहां दोस्तों मैं आपको बता दू अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं और हर एक प्रस्टों की अच्छे तरीके से तयारी कर लेते हैं तो आप अपने एक्जैम के 100% कुशन्स का आंसर दे पाएंगे तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए साथ मेगर आपने अब भी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि जो आपका सब्सेटरी पेपर का आप्जिक्टिव कोशन्स होगा उसका भी वीडियो आपको नोटिफिकेशन बिल दबाकर और नोटिफिकेशन आउन करके जरूर रखेगा ताकि हर एक आने वाले वीडियो की जानकारी आपको अप्टूडेट मिलती रहेगी तो चले बिना समय वेस्ट के को देखते हैं जैसा कि पहला कुस्टिन है कि मनुविज्यान की प्रयोगात् आपको कहां मिलेगी कौन से गेस पेपर में इनका उत्तर आप लोगों को मिल जाएगी तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो यहां पर दूसरा जो कुस्टिन है कि मनुविज्यान की एक प्रविधी के रूप में प्रसनावली का मुल्यांकन करें इसको दूसरे तरी प्रत्यक्षन के कि बारे में गेस्टालट वादी विचारधारा का वर्नन करें या अवगात्मक संगठन के नियमों की विवेचना करें उसके बाद आगे पांचमा कुस्ते हैं कि क्लासिकल कंडिस्निंग सिधान्त क्या है पावलव के प्रियोग द्वारा इसे असपस्ट क करें देखिए पावलाव का जो सिधानत है यही आपका क्लासिकल कंडिशनल सिधानत है या जिसको सास्त्री अनुबंध सिधानत भी कहते हैं इसी को दूसरे तरीके से से पूछ सकता है कि अधिगम के सास्त्री अनुबंधन सिधानत का आलोचनात्मक वर्नन करें मतलब इसका आलोचना करना है कि इसमें क्या-क्या चीज़े वह खामिया है उसके बाद है कि सीखने के अनुबंधित अनुक्रिया सिधानत की व्याक्या करें फिर पावलाव के निस्चित रूप से आएंगे ही आएंगे उसके बाद चठ्था जो प्रस्ट है कि वाचिखा लिखने वाचिखने से सिखने के बिभीनी विदियों का सापवेचेकोशिक महत्व बताएं यह उतना महत्वपूर्ण तो नहीं है अस्मृति के स्वरूप पर प्रकास डालें के प्रमुक्तत्प आपर वर्नन करें यह बेहदी महत्वपुन कुष्ण है यह पे आगए कि लगु कालीन THIS कि और दिए में प्रेविशन को बतलाएं उसके बाद है। सिक्षन में प्रेवना के महत्वका वर्णन करने व רוצ अंछ के रहे हैं। किसी वह इनसान को या किसी भी वेक्ति को सिक्षा के लिए तो उसमें प्रेवना का क्या महत्वका इसी ज्यूसरे करना का है, जो 2018 का कुश्चन्स है, उसको एक बार अच्छे तरीके से देख लेना है, कि आपके previous year के questions repeat किये जाते हैं जैसे कि 19 का question 20 में न repeat होके 21 में repeat होगा उसी प्रिकार 18 का question 20 में आने की बहुत ज़्यादा संभाव न रहती है तो इसे आपको देख लेना है 2018 का question तो आप निश्चित रूप से match कर लिजेगा इसमें जितने भी questions आपको बताये जा रहे हैं तो चार सब्जेक्टिव या फिर 5 अगर सब्जेक्टिव भी रहते हैं तो टोटल आपके 11 या 12 प्रस्ण पूछे जाएंगे उसमें 5 बनाना रहता है तो इस तरह से आप लोग देख लीजेगा उसके बाद 12 नमर कुशनत हो गया कि जन्मजात अभी प्रेरण से आप क्या समझ करें या समवेक के हाइपो थेलमस हाइपो थेलेमस सिधानत के गुन दोसों का उलेख करें 15 नमर कुशन है कि बुद्धी के संबंद में थारंडाइक के बहुतत्व सिधानत की व्याख्या करें कि थारंडाइक का सिधानत बरावर पूछा जाता है तो इसे आपको देख ले प्योगताओं का वर्णन करें ये भी महतुपुन कुशन है बरावर कि जैम में आते रहते हैं ब्यक्तित्व के जैविक निर्धारकों का विवेचन करें उसके बाद 20 नमर प्रसन है कि ब्यक्तित्व के विकास में सामाजिक सांस्कृतिक कारकों की भूमिका का वर्णन करें आगे फिर questions दिया गया है इसी को दूसरे वे में कि व्यक्तित्व के सामाजिक निर्धारकों का वर्णन करें 21 नमर प्रसन है कि व्यक्तित्व के निर्धारन में सैक्षिक निर्धारकों की भूमिका का वर्णन करें और 22 नमर प्रस्ण है कि प्रेक्षन से आपका क्या अभिप्राई है प्रक्षेपी प्रवीदियों के स्वरूप गुनों एवं अवगुनों का वर्नन करें या इसी को दूसरे तरीके से पूछा जा सकते है कि व्यक्ति के प्रच्षेपी प्रिक्षन का मुल्यांकन करें और 23 नमर प्रस्ण है कि व्यक्तित्व मापन के रूप में TAT के गुन एवं सीमाओं का वर्नन करें तो इस तरह से आपके 23 महत्वपुर्ण प्रस्ण है जो आपके एक्जैम के लिए बहुत ही विविया है तो आप इसे अच्छे तरीके से देख लिजेगा अब इसका आंसर आपको कहा मिलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ आप लोग अगर नजदी की जो भी बुक स्टॉल होगा वहाँ पे मनुर्मा का गेज़ पेपर ले लिजेगा और मनुर्मा के गेज़ पेपर में आपको इस तरह से देख सकते हैं कुशन्स आपके पहले ही पेज में दिया गया होगा और उसका आंसर कहा मिलेगा तो पेज नमर सामने में आपको दिया गया है तो इस तरह से अगर आप मनुर्मा का गेस पिपर ले लेते हैं तो ये युनिवर्सिटी का बहुत ही विश्वासी गेस पिपर है और मनुर्मा का जो भी आपका first page में questions दिया गे रहते हैं निश्चित रूप से इसी से हरे questions आ जाते हैं जो भी questions आते हैं exam में वो इसी 23 questions के अं महत्पुन question है जो आ सकते हैं तो previous questions को भी देख लेना है मैं आप लोगों को वीडियो के माधियम से प्रेवेस का question भी प्रोवाइट करवा दूंगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा साथ में notification बेल को दबाकर all notification जरूर आउन करके रखिएगा ताकि आने वाले वीडियो की सुचना आपको up to date मिलती रहेगी मिलते हैं नए वीडियो में आगेने वाले महत्पुन questions के वीडियो के साथ तब तक के लेते हैं लविदा जय हिंद जय वारा thank you thank you so much